नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का अपना चैनल 24 studywala पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों को SSC ghatna chakra GS के इस बुक में जो भारत का भूगोल का जो विषय है उस विषय में जनसंख्या और नगरीकरण के जो टॉपिक है उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन को कंप्लीट कराऊंगा और उसके आगे के भी जो भी क्वेश्चन होंगे सारे क्वेश्चन को कराएंगे। दोस्तों इसके पहले के जितने क्वेश्चन हैं सारे क्वेश्चन को मैं कंप्लीट करा चुका हूं। जो विद्यार्थी उन वीडियो को नहीं देखे हैं वे हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस टॉपिक को जिसका नाम है जनसंख्या एवं नगरीकरण। ठीक है, तो जनसंख्या और नगरीकरण का जो पहला क्वेश्चन है वह है आवधिक रूप से की गई जनसंख्या की आधिकारिक गणना के रूप में जानी जाती है। तो किस रूप में जानी जाती है? तो जनगणना के रूप में जानी जाती है। क्या नाम होता है उसका? सिंपली जनगणना कहते हैं, जिसको आवधिक रूप में, जो आवधिक का मतलब होता है कि हर बार, आवधिक मतलब एक टाइम पीरियड के बाद आपकी जनगणना करनी है, तो उस आधिकारिक गणना को जनगणना के रूप में जाना जाता है। तो ये आसान सा क्वेश्चन था, उसके बारे में इसके देख लेते हैं। तो आवधिक रूप से की गई जनसंख्या की आधिकारिक गणना जनगणना के रूप में जानी जाती है। अंग्रेजों के शासनकाल में आधुनिक प्रणाली में सर्वप्रथम जनगणना जो है लॉर्ड मेयो के शासनकाल में अठारह सौ बहत्तर में कराई गई थी। किंतु जनगणना का क्रमवार आकलन अर्थात नियमित जनगणना जो है अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल से मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में लिंग अनुपात की गणना कैसे की जाती है? तो कैसे की जाती है? तो यह प्रति हजार पुरुषों की जो स्त्रियों की संख्या होती है वही लिंग अनुपात की गणना उसी के आधार पर की जाती है। भारत में लिंग अनुपात की गणना जो है प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या के आधार पर की जाती है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जो लिंगानुपात है वह नौ सौ तैंतालीस है। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की जनगणना के संदर्भ में लिंग अनुपात शब्द का सही अर्थ क्या है? तो इसका जो सही अर्थ होता है, जब हम जस्ट ऊपर हम देखे भी हैं कि एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की कितनी संख्या होगी, तो ये ऑप्शन आपका बी जो है यही आपका सही हो जाएगा, एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या। इसके बारे में देख लेते हैं, तो ऊपर एक्सप्लेनेशन कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 जनगणना के अनुसार केरल में लिंगानुपात क्या है? तो केरल का जो लिंगानुपात सर्वाधिक था वह था एक हज़ार चौरासी। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनंतिम और अंतिम आंकड़ों के अनुसार केरल की जो लिंगानुपात है एक हज़ार चौरासी है। केरल देश का सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य है। अगला क्वेश्चन है, बाल लिंगानुपात क्या होता है? तो बाल लिंगानुपात जो होता है वह जीरो से छः वर्ष आयु के प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की जो संख्या होती है वह क्या होती है? बाल लिंगानुपात। इसके बारे में देख लेते हैं। तो जीरो से छः वर्ग सॉरी जीरो से छः आयु वर्ग में प्रति हजार पुरुषों या लड़कों पर महिलाओं यानी लड़कियों की संख्या को बाल लिंगानुपात कहते हैं। वर्ष 2001 की जनगणना में भारत में बाल लिंगानुपात नौ सौ सत्ताईस था, जो 2011 के जनगणना में घटकर नौ सौ उन्नीस हो गया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की जन्म दर को किस तरह से परिभा किसी देश की जन्म दर को किस तरह से परिभाषित किया जाता है? तो जन्म दर जो होती है वो किस तरह से परिभाषित की जाती है इसके बारे में देख लेते हैं यहाँ पे।
देखिए, किसी क्षेत्र की जनसंख्या के तुलना में उस क्षेत्र में जन्म लेने वाले जीवित जो भी मतलब बच्चा जन्म लेता है चाहे जीवित है, वह जीवित ही बच्चे केवल काउंट होंगे। जीवित की दर जो प्रति हजार वर्ष में दर्शाई जाती है जन्म दर कहलाती है। ठीक है, तो प्रति हजार वर्ष में कितनी जो बच्चे हैं वो जन्म ले रहे हैं जीवित, वही क्या कहलाएंगे, वही आपका हो जाएगा कि, कि जन्म दर हो जाएगा। ठीक है, अगला है 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य में भारत में सबसे कम अशोधित जन्म दर थी? अशोधित जन्म दर सबसे ज़्यादा किस राज्य में थी? तो वह राज्य है केरल। क्या हो जाएगा? केरल। इसके बारे में देख लेते हैं। तो अशोधित जन्म दर मतलब होता है क्रूड बर्थ रेट, यानी सीबीआर कहते हैं। किसी वर्ष विशेष में जन्मे पंजीकृत कुल बच्चों की संख्या और उस वर्ष की कुल जनसंख्या के बीच का अनुपात होता है। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार केरल राज्य में भारत में सबसे कम अशोधित जन्म दर मतलब पंद्रह दशमलव दो परसेंट, पंद्रह दशमलव दो थी। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में कुल अशोधित जन्म दर जो है इक्कीस दशमलव आठ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं? तो जनसंख्या घनत्व से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की जो संख्या होती है वही जनसंख्या घनत्व कहलाती है। प्रति वर्ग क्षेत्र में निवास करने वाले कुल व्यक्तियों की औसत जनसंख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत के जनसंख्या जो घनत्व है वह तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। उल्लेखनीय है कि बीसवीं सदी की शुरुआत यानी वर्ष 1901 से लेकर वर्ष 2011 तक भारत का जनसंख्या घनत्व निरंतर बढ़ा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक कहाँ पे है? तो वह है बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है उसमें शीर्ष राज्य जो है वह बिहार है, जिसका जनसंख्या घनत्व है ग्यारह सौ छः। उसके बाद है पश्चिम बंगाल, जिसका है जनसंख्या घनत्व एक हज़ार अट्ठाईस। उसके बाद केरल है आठ सौ साठ, उत्तर प्रदेश आठ सौ उनतीस, गोवा जो है आपका तीन सौ चौरानवे, महाराष्ट्र तीन सौ पैंसठ, तमिलनाडु का जनसंख्या घनत्व जो है पाँच सौ पचपन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 2011 के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है भारत में सबसे अधिक घनी आबादी वाले राज्य हैं? तो घनी आबादी मतलब जिसका जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा होगा और वह राज्य हो जाएगा बिहार। कौन सा राज्य हो जाएगा? बिहार। जस्ट ऊपर देखें हम, 2011 जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो सबसे कम जो है वह है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में है। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार अरुणाचल प्रदेश में जनसंख्या घनत्व जो है सत्रह सबसे कम है। सिक्किम में जनसंख्या घनत्व छियासी और हिमाचल प्रदेश में जनसंख्या घनत्व जो है आपका एक सौ तेईस, छत्तीसगढ़ में जनसंख्या घनत्व एक सौ नवासी है।
निम्नलिखित राज्यों में से सर्वोच्च साक्षरता दर किस राज्य में है? तो साक्षरता दर जो सबसे ज़्यादा है वह है मिजोरम में। ऑप्शन के थ्रू क्या हो जाएगा? मिजोरम। इसमें देखेंगे तो 2011 के जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से राज्यों का जो क्रम है सबसे ज़्यादा कहाँ पे था? तो केरल में चौरानवे परसेंट, मिजोरम में इक्यानवे दशमलव तीन परसेंट, गोवा में अट्ठासी दशमलव सात परसेंट तथा त्रिपुरा में सतासी दशमलव दो प्रतिशत। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें जो है सबसे कम साक्षरता दर है? सबसे कम जो साक्षरता दर वह है बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। तो जनगणना अनुसार 2011 के अनुसार हम देखेंगे तो चार सबसे कम साक्षरता वाले राज्यों का सही आरोही क्रम है। तो सबसे कम कहाँ पे है? बिहार में, जिसमें इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत साक्षरता दर है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में पैंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत, राजस्थान में छाछठ दशमलव एक प्रतिशत और झारखंड में छाछठ दशमलव चार प्रतिशत। आगे देखते हैं दोस्तों, जो क्वेश्चन है वह है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला वह है शेरछिप। क्या नाम है? शेरछिप नाम है। इसके बारे में देख लेते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार मिजोरम में स्थित शेरछिप भारत में सबसे अधिक साक्षरता यानी 97.91 प्रतिशत वाला जिला है। सबसे साक्षर जिलों में आइजोल जो है संतानवे दशमलव आठ नौ प्रतिशत दूसरे स्थान पे, माहे संतानवे दशमलव आठ सात प्रतिशत तीसरे स्थान पे, कोट्टायम जो है संतानवे दशमलव दो एक प्रतिशत चौथे स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार भारत में भारत की साक्षरता दर कितनी है? तो भारत की साक्षरता दर है वह है चौहत्तर परसेंट। कितनी है? चौहत्तर परसेंट, सेवेंटी फोर परसेंट है। देखिए यहाँ पे लिखा भी है seventy four percent, seventy four point zero four percent था, जबकि 2011 के अंतिम जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर जो है वह तिहत्तर परसेंट है। पुरुष साक्षरता दर जो है अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत है, महिला साक्षरता देखेंगे तो चौंसठ दशमलव छः प्रतिशत है। भारत में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जन्म दर जो है न्यूनतम है? तो जन्म दर न्यूनतम कहाँ पे हो रहा है? तो वह हो जाएगा केरल में। केरल में जन्म दर न्यूनतम हो गया है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो प्रश्न प्रश्नानुसार दिए गए विकल्पों में केरल में जो जन्म दर है न्यूनतम है। सैंपल रजिस्ट्रेशन प्रणाली के अनुसार यहाँ वर्ष 2019 में जन्म दर जो थी वह तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत है, जबकि उत्तर प्रदेश में पच्चीस दशमलव चार परसेंट है, पश्चिम बंगाल में चौदह दशमलव नौ परसेंट, बिहार में है आपका पच्चीस दशमलव आठ प्रतिशत। सबसे कम जन्म दर जो है वो गोवा का है, वो कितना? बारह दशमलव तीन परसेंट। पूरे भारत में जन्म दर जो है वह उन्नीस दशमलव सात प्रतिशत है। जनसंख्या में उच्च वृद्धि दर अभिलक्षण करता है। उच्च वृद्धि दर अभिलक्षण क्या करता है? तो वह करता है कि उच्च जन्म दर हो रहा है और निम्न मृत्यु दर हो रहे हैं। इसके बारे में देखेंगे तो जनसंख्या में उच्च वृद्धि जननांकित संक्रमण सिद्धांत के द्वितीय अवस्था से संबंधित है। प्रथम अवस्था में जन्म दर तथा मृत्यु दर दोनों अधिक होते हैं, जबकि दूसरी अवस्था में स्वास्थ्य, शिक्षा आदि क्षेत्रों के मूलभूत सुधार करके मृत्यु दर पर नियंत्रण कर लिया जाता है, किंतु जन्म दर उच्च बना रहता है। यही स्थिति होती है, यही स्थिति भारत जैसे देशों में जनसंख्या विस्फोट लाने की उत्तरदायी होते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत में जनसंख्या वृद्धि की क्या विशेषता है? तो जनसंख्या वृद्धि की क्या विशेषता हो जाएगी? तो हो जाएगी जन्म दर में वृद्धि किंतु मृत्यु दर में क्या है, कमी है। अगला क्वेश्चन है, विश्व के किस देश की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो साक्षरता दर सबसे अधिक जानते हैं कहाँ पे है? रूस में। क्या हो जाएगी? रूस। अगला क्वेश्चन है, 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो सबसे कम आबादी वाला राज्य जो देखेंगे तो वह हो जाएगा आपका सिक्किम। क्या हो जाएगा? सिक्किम जो है सबसे कम आबादी वाला राज्य है। इसके बारे में देख लेते हैं। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य जो है सिक्किम। जनसंख्या जो है इसकी छः लाख दस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है। केरल की जनसंख्या जो देखेंगे तो तय देखिए यहाँ पे है तीन करोड़ चौंतीस लाख छः हज़ार इकसठ है। उड़ीसा का देखेंगे तो चार करोड़ उन्नीस लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ अट्ठारह है। और तमिलनाडु की जनसंख्या देखेंगे तो सात करोड़ इक्कीस लाख सैंतालीस हज़ार तीस है। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में सर्वाधिक ग्रामीण आबादी है? तो सर्वाधिक ग्रामीण आबादी कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश, यूपी में। ठीक है, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण आबादी जो है वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेश है। बिहार ग्रामीण आबादी के मामले में दूसरे स्थान पर है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का कौन सा शहर जो है सबसे कम आबादी वाला है? तो कौन सा शहर जो है सबसे कम आबादी वाले है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं आंसर। तो यहाँ पे हो जाएगा सबसे कम आबादी वाला जो शहर है वह है कपूरथला। कपूरथला जो है इसकी आबादी जो है सबसे कम है। कितनी संख्या है इसकी? अंठावन हज़ार नौ सौ सोलह। इसके अलावा सबसे कम आबादी वाला ये हो जाएगा। अब बांसवाड़ा की आबादी देखेंगे तो निन्यानवे निन्यानवे हज़ार नौ सौ उनहत्तर है। दतिया का आबादी है एक लाख दो सौ चौरासी और नागदा की आबादी है एक लाख उनतालीस। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष को भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में बृहद विभाजन का वर्ष कहा जाता है? तो कहा जाता है 1921 को। किसको कहा जाता है? 1921 को। भारतीय जनगणना के इतिहास में वर्ष 1921 ही एकमात्र ऐसा जनगणना वर्ष रहा है जिसमें जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर ऋणात्मक रही, इसलिए उन्नीस सौ इक्यासी को सॉरी उन्नीस सौ इक्कीस को महान विभाजक का वर्ष कहा जाता है, ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड। दो हज़ार ग्यारह का जनगणना के अनुसार भारत के किन राज्यों में किन राज्यों से किसमें बसे हुए गांवों की जनसंख्या जो है अधिकतम है? तो वह हो जाएगा आपका बिहार। क्या हो जाएगा? बिहार। इसके बारे में देख लेंगे तो 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के बिहार राज्य में बसे हुए गांवों की अधिकतम संख्या जो है वह ग्यारह सौ उनतीस है। उसके बाद केरल और उत्तर प्रदेश क्रमशः नौ सौ और पाँच सौ पैंतालीस बसे हुए गांव हैं। भारत की 2011 के जनगणना के अनुसार निम्न में से कौन दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला, दूसरा अधिक आबादी वाले राज्य पूछा गया है तो वह हो जाएगा महाराष्ट्र। कौन सा राज्य हो जाएगा? महाराष्ट्र। 2011 के जनगणना के अनुसार महाराष्ट्र दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य, जनसंख्या जिसकी है ग्यारह करोड़ तेईस लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या है जिसमें उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस है। ठीक है, ये पहला राज्य हो जाएगा जनसंख्या के मामले में। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा हो जाएगा? तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में सबसे कम आबादी वाला जिला दिबांग घाटी किस राज्य में स्थित है? तो वह राज्य है अरुणाचल प्रदेश। कौन सा राज्य हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की सबसे कम आबादी वाला जो जिला दिबांग घाटी है वह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, शिशु मृत्यु दर किस वर्ष, किस शिशु मृत्यु दर या किसी वर्ष विशेष में पैदा हुए एक हज़ार जीवित बच्चों के अनुपात में उन शिशुओं की संख्या को इंगित करती है जिनकी मृत्यु की आयु से पहले हो जाती है। तो कितने आयु से पहले हो जाती है? तो एक साल, एक साल मतलब एक ईयर के पहले अगर जिसकी मृत्यु हो जाती है वह क्या हो जाएगा? शिशु मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं। तो शिशु मृत्यु दर किसी वर्ष विशेष में पैदा हुए एक हज़ार, क्या एक हज़ार जीवित बच्चों के अनुपात में से उन शिशुओं की संख्या को इंगित, इंगित करती है जिसकी मृत्यु जो है एक वर्ष के आयु से पहले ही हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत की 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की दस की विकास दर थी, दस की विकास दर कितनी थी? तो वह थी सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। कितना था? सत्रह दशमलव सात प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह के अंतिम आंकड़ों के अनुसार 2001 से लेकर 11 के दौरान भारत की जनसंख्या वृद्धि दर जो है वह सत्रह दशमलव सात प्रतिशत रही है। अगला क्वेश्चन है आपका, वह है विश्व जनसंख्या संभावना 2019 रिपोर्ट के अनुसार वर्ष तक भारत की जनसंख्या चीन की जनसंख्या से अधिक होने की संभावना है। तो कब तक? 2027 तक। इसके बारे में देख लेते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग जनसंख्या प्रभाग द्वारा प्रकाशित विश्व जनसंख्या संभावना 2019 के रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2027 तक भारत की जनसंख्या, भारत की जनसंख्या की चीन की जनसंख्या से अधिक होने की संभावना है। इस रिपोर्ट के अनुसार अगले 30 वर्षों में विश्व की आबादी में 2 बिलियन दो बिलियन लोगों की वृद्धि होने की उम्मीद है, जो वर्तमान में सात दशमलव सात बिलियन से बढ़कर दो हज़ार पचास तक नौ दशमलव सात बिलियन हो जाएगी। अगला क्वेश्चन, अगला जो टॉपिक हो, हो जाएगी जनजाति। अब जनजाति से जितने क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। तो खासी जनजातियां में निवास करती हैं, तो कहाँ पे निवास करती खासी जनजातियां? तो मेघालय में। कहाँ पे हो जाएगा? मेघालय हो जाएगा। मेघालय में खासी जनजातियां निवास करती हैं। खासी जनजातियां मुख्यतः उत्तर पूर्वी राज्य मेघालय के आसपास के क्षेत्रों में निवास करती है। मेघालय में खासी नामक पहाड़ी भी स्थित है। इसके अतिरिक्त गोरो और जयंतिया यहाँ की प्रमुख जनजातियाँ हैं। अहोम जनजाति भारत के किस राज्य में, किस राज्य से संबंधित है? अहोम जनजाति, तो अहोम जनजाति जो है असम से संबंधित है। तो देखिए कहता है ना कि अहोम है, हम ओम हैं, हम ओम है, जिसका असम है, किसी का विभाजित नहीं किया जा सकता इसको। तो इस तरह से आप रिलेट कर अहोम को असम से। तो अहोम जनजाति का संबंध किसी विकल्प दिए गए विकल्पों में से असम राज्य से है। इसके अतिरिक्त ये जनजाति जो है अरुणाचल प्रदेश में भी पाई जाती है। ये ताई वंश, ताई जाति के वंशज हैं। अगला क्वेश्चन है, चेंचूस, चेंचूस अनुसूचित जनजाति भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो चेंचूस जनजाति जो है वह तेलंगाना से संबंधित है। कहाँ से? तेलंगाना से संबंधित है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो चेन, चेंचूस जनजाति इस अनुसूचित जनजाति जो है तेलंगाना में पाई जाती है। इसके अलावा यह जनजाति आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और उड़ीसा में भी पाई जाती है। यह जनजाति अभी भी जीवन यापन के लिए केवल शिकार पर निर्भर है, यह कृषि कार्य नहीं करती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से नैसी जनजाति का संबंध है? तो नैसी जनजाति का संबंध किस भारतीय राज्य से है? तो वह राज्य हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में नैसी जनजाति पाई जाती है। कौन सी? नैसी। नैसी जनजाति का संबंध जो है अरुणाचल प्रदेश से है। याद कैसे करेंगे? तो नैसी मतलब नया नया आ रहा है ना, नैसी नई सी है। नई सी क्या होती है? किरण, सूर्य का जो प्रकाश होता है सबसे ज़्यादा नया जो होता मिलता है, कहाँ पे मिलता है? अरुण में। कहाँ पे? देखें अरुणाचल को अरुण से रिलेट करेंगे, मतलब सूर्य से रिलेट कर लेंगे। और एक ऐसा होता है सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में ही नई नई मिलती है, नई सी मिलती है, तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। क्योंकि आपको पता होगा सूर्य भगवान सबसे पहले कहाँ पे दिखाई देते हैं, तो अरुणाचल प्रदेश में। तो नैसी जनजाति जो है अरुणाचल प्रदेश में, ये प्रदेश में सबसे बड़ी जातीय समूह है। अगला क्वेश्चन है, मधेसी, मधेसी जनजाति भारत तथा उसके पड़ोसी देश से संबंधित है। तो किससे संबंधित है मधेसी जो है? तो मधेसी जो है आपका नेपाल देश से संबंधित है। इसके बारे में देख लेंगे। तो मधेसी जो है जनजाति भारत और उसके पड़ोसी देश नेपाल से संबंधित है। नेपाल के दक्षिणी भाग के मैदानी क्षेत्र को मधेश कहते हैं और यहाँ निवास करने वाले नेपाली लोगों को मधेसी कहते हैं। इन लोगों की संस्कृति और रीति रिवाज बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों की जैसे है। अंतर केवल यह है कि मधेसी नेपाली हैं जो कि सीमा के उस पार रहते हैं। भारत में हमें जारवा और ओंग जनजाति कहाँ मिल जाती है? तो जारवा और ओंग जनजाति जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मिलती है। कहाँ पे? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। भारत में जारवा और ओंग जनजाति जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती हैं। जारवा शिकार करने और एकत्रित रूप से रहने वाली खाना बदोश जनजाति है। ओंगे जनजाति जो है लिटिल अंडमान द्वीप समूह में निवासरत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है पारंपरिक रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहने वाला आदिवासी समूह नहीं है? तो कौन सा आदिवासी समूह नहीं है? तो वो हो जाएगा मुंडा। मुंडा जो है यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रहने वाला आदिवासी समूह नहीं है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला जो इसमें है वह है मुंडा। मुंडा जो है झारखंड के आदिवासी समूह है, जबकि ग्रेट अंडमानीज, ओंग, जारवा, सेंटलीज, निकोबारीज और शोम्पेन जैसे आदिवासी समूह जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहने वाली आदिवासी समूह है। अगला जो टॉपिक है वह है विविध विविध का क्वेश्चन देख लेते हैं। तो भारत का कच्छ का रण किस लिए प्रसिद्ध है? तो कच्छ का रण जो है भारत का वह प्रसिद्ध है ज्वारी मिट्टी के लिए। किसके लिए? ज्वारी मिट्टी के मैदान के लिए। इसके बारे में देखेंगे तो कच्छ का रण जो है भारत के गुजरात राज्य के पश्चिमी क्षेत्र कच्छ जिले में स्थित है। यह ज्वारी मिट्टी के मैदान के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ ज्वारी वनस्पतियाँ भी पाई जाती हैं। यह क्षेत्र जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी हवाएं जो है भूमध्य सागर से भारत के उत्तर पश्चिमी भाग की ओर चलती है? तो वह हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ। कौन सी हवाएं हो जाएंगी? पश्चिमी विक्षोभ। पश्चिमी विक्षोभ जो है भूमध्य सागर से उत्तर पश्चिम भाग की ओर चलती है। कहाँ से? भूमध्य सागर से उत्तर पश्चिम भाग की ओर चलती है। भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा जो है पश्चिमी विक्षोभ से होती है और इनकी उत्पत्ति मूलतः भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर में होती है। भारत की किस नदी का अंतर्देशीय जल निकास है? तो किस नदी का अंतर्देशीय जल निकास है? तो हो जाएगी लूनी नदी। इसके बारे में देख लेते हैं। तो लूनी नदी का अंतर्देशीय जल निकास है, यह अजमेर राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में अरावली जिले अरावली श्रेणी से निकलती है। लगभग 320 किलोमीटर तक प्रवाहित होने के बाद एक कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है। अतः इसका संपर्क जो है समुद्र से नहीं हो पाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जो है यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल नहीं है? तो कौन सा विश्व विरासत स्थल इसमें नहीं है तो आप ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे जो आपका विक्टोरिया स्मारक कोलकाता है, ये आपका यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल में शामिल नहीं है। इसके अलावा काजीरंगा वन्यजीव अभ्यारण्य जो असम में है, यह विश्व विरासत में शामिल है। लाल किला नई दिल्ली में भी शामिल है। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र, ये भी आपका यूनेस्को में शामिल है। तो यहाँ ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, विक्टोरिया स्मारक कोलकाता जो है ये आपका शामिल नहीं है, यही आपका आंसर हो जाएगा। कोलकाता स्थित विक्टोरिया स्मारक यूनेस्को के विश्व विरासत स्थलों की सूची में नहीं है, बल्कि अन्य जो भी विकल्प हैं वो यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल घोषित किए गए हैं। भारत का दैनिक मासिक दैनिक मासिक मानचित्र कहाँ तैयार और छापा या प्रिंट किया जाता है? तो वह है पुणे में। कहाँ पे हो जाएगा? पुणे में। भारत का दैनिक मौसम मानचित्र पुणे स्थित भारत मौसम विभाग, भारत मौसम विज्ञान विभाग द्वारा तैयार और छापा जाता है। यह विभाग जो है पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन आता है। अगला क्वेश्चन है वह है, भारत किस शहर को महलों का शहर के नाम से भी जाना जाता है? तो वह शहर का नाम है कोलकाता। कोलकाता को महलों के शहर के रूप में जाना जाता है। भारत के पश्चिम बंगाल स्थित कोलकाता शहर को महलों का शहर कहा जाता है। औपनिवेशिक काल में यहाँ पर बहुत सारे भवनों का निर्माण अंग्रेजों के द्वारा कराया गया था। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के प्रवेश द्वार के रूप में किस शहर को जाना जाता है? तो वह है चेन्नई को। किसको? चेन्नई को। चेन्नई दक्षिण भारत के प्रवेश द्वार के रूप में चेन्नई शहर को संबोधित किया जाता है। इसका पहला नाम मद्रास था। वर्तमान में यह तमिलनाडु राज्य की राजधानी है चेन्नई। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जम्मू और कश्मीर के बंजारे हैं, तो कहाँ के बंजा बंजारे कहिए या जनजाति कहिए तो वह हो जाएगा गुज्जर और बकरवाल। गुज्जर बकरवाल जो है जम्मू कश्मीर के बंजारे हैं। बंजारे का मतलब होता है ज़्यादातर वो कि वह भेड़ बकरी आदि ये सब चराते हैं लोग, और ये मेनली जनजाति ही होते हैं। तो गुज्जर और बकरवाल जम्मू कश्मीर के बंजारे हैं और इस समुदाय के लोग जो भेड़ बकरियों को बहुतायत में पालते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे इसमें, हिमालय की ऊंची ऊंची पर्वतमालाओं में घास के विशाल मैदान को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं बाग्याल। क्या कहते हैं? बग्याल। हिमालय की ऊंची ऊंची पर्वत ऊंची ऊंची पर्वतमालाओं के घास के विशाल मैदान को बग्याल या बुग्याल कहते हैं। इसमें विभिन्न प्रकार के आकर्षक फूल जड़ी बूटी बहुतायत में पाई जाती हैं। सैंडस्टोन निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो उदाहरण है तलछटी पत्थर की। किसकी है? तलछटी पत्थर की। सैंडस्टोन जो है तलछटी पत्थर का उदाहरण है। तलछटी चट्टान पानी के बहाव के द्वारा लाई गई बालू मिट्टी आदि के परत दर परत जमने के कारण होती है। एक बहुत लंबे समय अंतराल के बाद बनती है। किस भारतीय राज्य में बांस की टपक सिंचाई व्यवस्था बहुत लंबे समय से प्रयोग की जाती है? तो वह हो जाएगा मेघालय में। कहाँ पे हो जाएगा? मेघालय में।
मेघालय में बांस की टपक सिंचाई व्यवस्था बहुत लंबे समय से प्रयोग की जाती है। इस राज्य में झरनों के पानी को रोकने और बांस के नलियों का प्रयोग कर सिंचाई की प्रणाली का अत्यधिक चलन है। अगला है ड्रीजल का उदाहरण है। तो ड्रीजल का उदाहरण जो होता है वह है अवक्षेपण। क्या होता है? अवक्षेपण। ड्रीजल अवक्षेपण का उदाहरण होता है। इस अवस्था में जलवाष्प के वायुमंडल में संघनित होने से फुहार के रूप में सूक्ष्म बूंदों द्वारा वर्षा होती है। थार रेगिस्तान, जिसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहा जाता है, यह की पहाड़ी की पश्चिमी सीमांत की ओर स्थित है। तो किसकी पहाड़ी के पश्चिमी सीमांत की ओर स्थित है? तो यह है अरावली की, अरावली पहाड़ी के पश्चिमी सीमांत पर स्थित है। थार रेगिस्तान जिसे ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहा जाता है, यह अरावली की पहाड़ियों की पश्चिमी सीमांत की ओर स्थित है। इस रेगिस्तान का अधिकांश भाग राजस्थान में स्थित है, किंतु कुछ भाग जो है हरियाणा, पंजाब, गुजरात और पाकिस्तान के सिंध और पंजाब प्रांत में भी विस्तारित है। माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करने के लिए पर्वतारोही को जाने की आवश्यकता होती है। तो कहाँ पे जाने की आवश्यकता होती है? तो वह है नेपाल। माउंट एवरेस्ट जिसकी ऊंचाई देखेंगे तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर है, पर चढ़ाई करने के लिए पर्वतारोही को नेपाल जाने की आवश्यकता पड़ती है। एवरेस्ट पे चढ़ाई करने के लिए मुख्यतः दो मार्ग है, एक तिब्बत की ओर से अपेक्षाकृत आसान और सुगम उत्तरी मार्ग और दूसरा जो है नेपाल के सोलखुम्बु इलाके से होकर जाने वाला परंपरागत दक्षिणी मार्ग है। अगला है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का पहला स्पेस टेक पार्क स्थापित किया जाएगा? तो वह राज्य है केरल। केरल में पहला स्पेस टेक पार्क स्थापित किया जाएगा। भारत का पहला स्पेस टेक पार्क केरल राज्य के तिरुवनंतपुरम में स्थापित किया जाएगा। इसके लिए संपूर्ण निवेश भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी इसरो के प्रमुख अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर यानी वी एस एस सी द्वारा किया जाएगा। इसका उद्देश्य जो है शहर को अंतरिक्ष से संबंधित प्रौद्योगिकी हेतु एक विनिर्माण हब बनाना है। अगला क्वेश्चन, भारत की भौतिक विशिष्टताओं के संदर्भ में कायल क्या होता है? तो कायल क्या होता है? वो होता है अप्रवाही जल। क्या होता है? अप्रवाही जल होता है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो भारत की भौतिक विशिष्टताओं के संदर्भ में अप्रवाही जल को कयाल या कायल कहा जाता है। समुद्री क्षेत्र में समुद्री क्षेत्र में तटीय इलाकों का पानी सूखी जमीन में घुस जाता है और इसके किनारे पर धीरे धीरे बालू जमने से यह जलीय भाग समुद्र से अलग हो जाता है। इस जलीय आकृति को लैगून कहा जाता है, जिसे केरल में कयाल कहा जाता है। सिंधु जल संधि भारत और किस देश के बीच हस्तांतरित हुई है, हस्ताक्षरित हुई है? तो वह हो जाएगा भारत और पाकिस्तान के बीच। ठीक है।
भारत और पाकिस्तान के बीच जो है सिंधु जल समझौता जो है यह हस्ताक्षरित हुई है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो सितंबर 1960 में सिंधु जल संधि जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई एक संधि है। इस संधि पे भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान ने कराची में हस्ताक्षर किए थे। फ्रेंडशिप हाईवे जो चीन को निम्नलिखित में से किसके साथ जोड़ती है? तो चीन को नेपाल के साथ जोड़ती है। फ्रेंडशिप हाईवे जो है चीन को नेपाल के साथ जोड़ता है। इसे चीन नेपाल राजमार्ग के नाम से भी जाना जाता है। दालचीनी मसाला मूलतः, दालचीनी मसाला जो है मूलतः कहाँ का है? तो ये कहाँ का हो जाएगा? तो श्रीलंका का हो जाएगा दालचीनी मसाला। इसके बाद देखेंगे तो दालचीनी मसाला मूलतः श्रीलंका का है। भारत में केरल एवं तमिलनाडु में इसकी पैदावार कम ऊंचाई वाले पश्चिमी घाटों में होती है। कौन सा बांध जो है अफगान भारत मित्रता बांध कहलाता है? तो बांध का नाम है सलमा बांध। क्या नाम है? सलमा बांध। ठीक, इसके बारे में देख लेते हैं। तो सलमा बांध जो है अफगानिस्तान सॉरी अफगान भारत मित्रता बांध कहलाता है। यह बांध जो है पश्चिमी अफगानिस्तान के हेरात प्रांत में चिश्त और शरीफ नदी पर बना है। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा को उपयोग में लाने के लिए भारत के विकासकारी सहयोग के अंतर्गत प्रशिक्षिका अफ्रीकी देशों से ग्रामीण महिला और सौर इंजीनियरों के समूह को क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं सौर ममास। क्या कहते हैं? सौर ममास। भारत के विकास सहयोग के अंतर्गत और सौर विकास के उपयोग में लाने की प्रशिक्षित अफ्रीकी देशों से ग्रामीण महिला सौर इंजीनियरों के समूह को सौर ममास कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भूमि में जल के रिसाव की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं अंतःस्पंदन। क्या कहते हैं? अंतःस्पंदन। अंतःस्पंदन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा जमीन की सतह का पानी जो है मिट्टी में प्रवेश करता है। इस प्रक्रिया के द्वारा मिट्टी की जल अवशोषण करने की क्षमता का पता लगाया जाता है। मिलान करना आपको तो डायरेक्ट हम लोग मिलान ही देख लेते हैं। तो सिंधु नदी जो है यह पड़ोसी देशों के साथ समझौता हुई तो भारत और पाकिस्तान के बीच, गंगा जो है बांग्लादेश से हो जाएगा और कोसी जो है नेपाल के बीच में समझौता हुआ है। अगला, निम्नलिखित में से कौन जो है पारंपरिक जल भंडारण संरचना नहीं है? तो पारंपरिक जल भंडारण संरचना नहीं है, इसके बारे में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका हो जाएगी हरियाली। हरियाली जो है आपका पारंपरिक जल भंडारण संरचना नहीं है। इसके अलावा जैसे हो गया कुंड हो गया था और क्या था दो ठो इधर देखिए कुंड और जोहड़ और टंका, ये क्या हो जाएंगे? पारंपरिक जल भंडारण संरचना हो जाएंगे। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह है ज, एक भूमि की भूजल इकाई है जो जल को एकत्रित करके एक समान बिंदु पर धाराओं के तंत्र के माध्यम से अपवाहित करता है, तो हो जाएगा वाटर शेड। क्या हो जाएगा? Water shed. Water shed या जल संभर उस भौगोलिक क्षेत्र को कहते हैं जहां वर्षा अथवा पिघलती बर्फ का जल नदियों, नहरों और नालों के माध्यम से अपवाहित होकर एक ही स्थान पर एकत्रित होता है। भारत की सबसे लंबी एलपीजी पाइपलाइन जामनगर से तक है। तो कहाँ से कहाँ तक का है? तो जामनगर से लोनी तक का है। कहाँ तक? लोनी हो जाएगा। प्रश्नकाल के संदर्भ में भारत की सबसे लंबी एलपीजी जो है पाइपलाइन वो गेल के अनुसार 1410 किलोमीटर एवं पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस विनियमन बोर्ड के अनुसार 1414 किलोमीटर गुजरात के जामनगर से उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद स्थित लोनी तक है, है। वर्तमान में भारत की सबसे लंबी एलपीजी पाइपलाइन जो है 2805 किलोमीटर है और यह गुजरात के कांडला पोर्ट से लेकर गोरखपुर तक बिछाई जा रही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे इसमें 35 से 45 किलोमीटर की अनुमानित लंबाई और 22 से 25 किलोमीटर की चौड़ाई वाला निम्नलिखित दून में से कौन सबसे बड़ा है? तो सबसे बड़ा जो है देहरादून है। कौन सा हो जाएगा? देहरादून हो जाएगा। इसके बारे में देखेंगे देहरादून सभी दूनों में से सबसे बड़ा है, जिसकी अनुमानित लंबाई जो है 35 से 40 किलोमीटर और चौड़ाई जो है 22 से 25 किलोमीटर है। जब नदियां सभी दिशाओं से अपने जल को किसी झील या अवसाद में निस्सरण करती हैं तो निर्मित जल निकासी अपवाह पैटर्न कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है उसको? अभिकेंद्री कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अभिकेंद्री कहा जाता है। जब नदियां सभी दिशाओं से अपने जल को किसी झील या अवसाद में निस्सरण निस्सरण करती हैं तो निर्मित जल निकासी या पैटर्न को अभिकेंद्री कहा जाता है। स्टेनली जलाशय निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो स्टेनली जलाशय जो आपका वह तमिलनाडु राज्य से स्थित है। स्टेनली जलाशय तमिलनाडु राज्य में स्थित है। कावेरी नदी पर स्थित इस जलाशय को मेट्टूर बांध के रूप में भी जाना जाता है। यह जो है दक्षिण भारत में मछली पकड़ने की सबसे बड़ी जलाशयों में से एक है। रेणुका आर्द्रभूमि नामक रामसर आर्द्रभूमि स्थान निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो रेणुका जो है आपका वह हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है। रेणुका नामक आर्द्रभूमि रामसर आर्द्रभूमि हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में स्थित है। इसे नवंबर 2005 में रामसर आर्द्रभूमि के रूप में घोषित किया गया। इसका कुल जो क्षेत्रफल है वह बीस हेक्टेयर है। यह भारत का सबसे छोटा रामसर आर्द्रभूमि स्थान है। एच वी जे पाइपलाइन जो भारत की पहली अंतर्राज्यीय अंतर्देशिक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन में भी अक्षर का क्या अर्थ है? तो वी अक्षर का अर्थ यहाँ पे देखिए, आंसर देखते हैं इसका। तो वी अक्षर का जो अर्थ है वह विजयपुर होता है। क्या आता है? विजयपुर है। इसके बारे में देख लेते हैं। तो एच वी जे, इसका पूरा नाम होता है हजा हजीरा विजयपुर जगदीशपुर। क्या हो जाएगा? एच वी जे का हजीरा विजयपुर और जगदीशपुर पाइपलाइन भारत की पहली अंतर्राज्यीय अंतर्देशीय प्राकृतिक गैस पाइपलाइन है। वी का तात्पर्य क्या हो जाएगा? विजयपुर से। काकीनाडा जो भारत के गैस पाइपलाइन नेटवर्क में एक विशेष स्थान रखता है, किस स्थान पर स्थित है? तो वह स्थान है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में स्थित है काकीनाडा। काकीनाडा आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में स्थित एक शहर है। काकीनाडा विजाग श्रीकाकुलम गैस पाइपलाइन भारत के गैस पाइपलाइन नेटवर्क में एक विशेष स्थान रखता है। काकीनाडा में कोरिंगा वन्य जीव अभ्यारण्य भी स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वन्य जीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो डब्ल्यू सी सी बी पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय M O F E F और सी सी के तहत एक संविधिक बहु विषयक निकाय, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ हो जाएगा? नई दिल्ली। वन्य जीव अभ्यारण्य नियंत्रक ब्यूरो डब्ल्यू सी सी बी का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। यह संस्थान वन्य जीव अभ्यारण्य से निपटने के लिए पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अधीन एक संविधिक बहुविषयक निकाय है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जो राज्य है भारत के प्रथम कार्बन मुक्त राज्य बन गया है? तो हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य जो है वह हिमाचल प्रदेश है। अगला जो आपका विषय है वह है आपका विश्व का भूगोल, और इस विषय को मैं अगले वीडियो में पढ़ाऊंगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।